So hello guys, technical Pankaj zone में आपका फिर से स्वागत है। और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे टीटी कॉइन का जो न्यू अपडेट आया है और साथ में हम किस प्रकार से वॉलेट का यूज करेंगे और कितना यहाँ पर लिमिट है ट्रांसफ़र करने के लिए टीटी बैलेंस। आइए इसमें हम कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको देने वाले हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में मैंने यहाँ पर वन थाउजेंड लाइक का टारगेट रखा है। मुझे आशा है कि वन थाउजेंड लाइक में आप पार्टिसिपेट करेंगे, अपना योगदान देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो आइए जो आज का अपडेट है इस पर हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले टीटी जो बैलेंस है यहाँ पर आप देख रहे हैं कि वन थाउजेंड यहाँ पर शो कर रहा है और अभी तक मैंने कितना बैलेंस जो है यहाँ पर ट्रांसफ़र किया है और किस प्लेटफॉर्म पर ट्रांसफ़र किया है इसका भी मैं आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा। तो जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि जस्ट स्वैप का ऑप्शन है, Coin Bazar का है और बाइलेक्सी का ऑप्शन दिया हुआ है और प्रोबिट का है। और इसके साथ में पहले भी आपने अपडेट देखा होगा कि ट्रस्ट वॉलेट में भी जो ये टीसी बैलेंस है उसको आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं और साथ में tronlink प्रो भी है जो कि काफ़ी वो अभी इस समय में हाईलाइटेड है। जो tronlink प्रो एप्लीकेशन है वहाँ आप इजीली जो है कि टीसी बैलेंस को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। और उसके साथ में आप जो अदर यहाँ पर जो आपको ऑप्शन दिख रहे हैं यहाँ से भी आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो लेकिन सबसे बड़ा क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि इतने सारे जो प्लेटफॉर्म दिया हुआ है ये इनमें से हम कौन सा यूज करें। तो जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पर टी tt coin network का जो टेलीग्राम चैनल है वहाँ पर ये हमेशा अपना अपडेट देते रहते हैं। तो वहाँ पर इन्होंने मेंशन किया था कि जो ट्रस्ट वॉलेट है, ट्रस्ट वॉलेट में फर्स्ट में इन्होंने मेंशन किया था कि जो मैक्सिमम तीस हज़ार टी टी बैलेंस है वो तीस हज़ार बैलेंस आप अपना ट्रस्ट वॉलेट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। लेकिन ट्रस्ट वॉलेट वॉलेट का जो टर्म एंड कंडीशन था जिसमें जो उनकी चार्जेस थी वो ज़्यादा थी, इसलिए जो टीटी कॉइन कम्युनिटी है उन्होंने ट्रस्ट वॉलेट को हटा के और उन्होंने tronlink प्रो में ऑप्शन दिया है। और मैंने जहाँ तक यहाँ पर जैसा कि मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पर थ्री डॉट है, थ्री डॉट पर मैं क्लिक करता हूँ तो मैंने यहाँ पर पे आउट हिस्ट्री के ऑप्शन पर ले चलता हूँ मैं आपको। तो मैंने यहाँ पर पच्चीस हज़ार सात सौ टी सी कॉइन को ट्रांसफ़र किया है। ये किस प्रकार किया है और कैसे किया है स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगा। तो जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पर ये जो you view in blockchain का ऑप्शन है तो इसमें आपको कुछ दिखाई नहीं देगा, लेकिन जो ये वॉलेट है वॉलेट वाले सेक्शन पे हम चलते हैं और आपको एक और इन्फॉर्मेशन मैं यहाँ पर देना चाहूँगा कि जो नीचे ऑप्शन आया है कि tronlink प्रो का एक ऑप्शन आया है, जैसा कि यहाँ बताया गया है कि how to get payment, ठीक है, और ट्रस्ट वॉलेट का है। तो मैंने तो यहाँ पर tronlink प्रो में अपना ट्रांसफ़र किया है पच्चीस हज़ार सात सौ कॉइन को। वो कैसे किया है आइए देखते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स, अगर आपने tronlink प्रो एप्लीकेशन को डाउनलोड नहीं किया है तो इस एप्लीकेशन का लिंक जो है इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगा, आप वहां से डायरेक्टली डाउनलोड कर लेना। क्योंकि अगर आप उस लिंक से डाउनलोड करते भी हैं तो आपको एक्स्ट्रा यहां पर थ्री हंड्रेड ट्रोन मिलेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो आइए जो क्रिएट अकाउंट का ऑप्शन है यहाँ पर चलते हैं और जो tronlink प्रो का एप्लीकेशन है इसमें किस प्रकार रजिस्टर करना है, एक क्रिएट अकाउंट के ऑप्शन पे हमें क्लिक करना है। और जैसे ही यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो ये कुछ टर्म एंड कंडीशन दिया हुआ है, जो कि हमें आप नीचे आओगे तो फिर यहाँ पर जैसे ही हम ये नीचे आते हैं तो एक्सेप्ट का ऑप्शन आता है। एक्सेप्ट करने के बाद यहाँ पर सेट नेम, यानी कि मैंने अपमा वन टू अपना जो यूनिक नेम यहाँ पर सेट किया है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। ऐसे ही आपको भी कोई यूनिक नेम यहाँ पर सेट कर लेना है। और उसके बाद में आपको यहाँ पर आएगा सेट पासवर्ड का ऑप्शन, तो पासवर्ड आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। और ये कंप्लीट करने के बाद आपको अगेन यहाँ पर दोबारा पासवर्ड सबमिट करना होगा। और उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि टर्म एंड कंडीशन दिया हुआ है इसका कि बैकअप मनीमोनिक का ऑप्शन है, तो इसे ये इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, आइए इसके बारे में हम जान लेते हैं। तो जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पर कॉन्सिस्ट का ऑप्शन है और साथ में ये जो Tronlink is a decentralise wallet है, यानी कि it will not store your private key, ये आपका प्राइवेट की को स्टोर नहीं करेगा। और please backup your mnemonic before receiving asset और अनइंस्टॉलिंग the wallet. इसका कहने का मतलब ये है कि ये जो एप्लीकेशन है इसमें आपको कुछ कोड दिए रहेंगे, उस कोड को जो है कि आपको याद करके रखना है या कहीं पे सेव करके रख लेना है और उसमें सीरियल वाइज होगा। आइए क्या है, आइए हम यहाँ पर देखते हैं। तो जैसा कि यहाँ पर जो बैकअप का नाम ऑप्शन है, यहाँ पर क्लिक करने पे हमारे सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आता है। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कि जो यहाँ पर ऑप्शंस आपको दिखाई दे रहे हैं, जैसे इंजन का है, पाथ का है, ब्रूम का है, ये जो ऑप्शन है ये इसी सीरियल वाइज में आप देखोगे उसके नीचे वन टू थ्री का भी ऑप्शन है। ऐसे ही आपको किसी नोटबुक में नोट करके इसे रख लेना है। ठीक है फ्रेंड्स, ये ही आपका जो tronlink प्रो का जो वॉलेट है, ये अगर आपका रहेगा तभी आप उसे ओपन कर पाओगे। अगर इन फ्यूचर में ये आपसे खो जाता है तो जो भी आपके tronlink प्रो में आपके वॉलेट में जो भी कॉइन्स रहेंगे वो हमेशा के लिए ख़त्म हो सकता है। तो इसलिए फ्रेंड्स इसका आप विशेष ध्यान रखें, ठीक है। और इस प्रकार से इस एप्लीकेशन को ओपन करने के लिए जो वहाँ पर सीरियल वाइज में वर्ड्स थे वही वर्ड आपको यहाँ पर कुछ सबमिट करना होगा। इस सबमिट सबमिट करने पर आपको जो है कि दो से तीन वर्ड पूछेगा, उस वर्ड को आप जैसे सबमिट करेंगे तो आपका ये जो एप्लीकेशन है ओपन हो जाएगा। तो जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पर tronlink प्रो का मैंने एप्लीकेशन ओपन कर लिया है और जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि टी सी का यहाँ पर अभी कम जो करेंट में है यहाँ पर पच्चीस हज़ार सात सौ जो मैंने ट्रांसफ़र किया था वो यहाँ पर शो कर रहा है। tronlink प्रो में आपको एक और काम करना है, वो क्या है आइए यहाँ पर हम डिस्कस करते हैं। तो जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पर जो माई का ऑप्शन है, माई वाले ऑप्शन पे आप जाओगे तो यहाँ पर हिस्ट्री के ऑप्शन है, हिस्ट्री के ऑप्शन पे आप क्लिक करते हैं तो जो भी यहाँ पर जो आप कॉइन ट्रांसफ़र किए रहेंगे, तो जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने जो ट्रांसफ़र किया था कंफर्म का ऑप्शन आ रहा है, यानी कि ये कंप्लीट हो गया है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। और ये जो ऑप्शन है यहाँ पर आपको क्लिक करना है और जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर क्रिएट अकाउंट और लॉगिन का ऑप्शन आएगा। जैसा कि आप देख पा रहे हैं रजिस्टर का ऑप्शन आ रहा है और लॉगिन का है। तो यहाँ पर लॉगिन करने से पहले आपको यहाँ पर रजिस्टर करना होगा। रजिस्टर करने में आपका मेल आईडी की ज़रूरत होगी और पासवर्ड का, जो कि आप दोबारा वहाँ पर पासवर्ड क्रिएट करके ये आप इसमें रजिस्टर कर सकते हैं और लॉगिन करेंगे तो वहाँ पे कुछ नए फीचर्स आएंगे। तो ये काम आपको कर लेना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पर जो रिजल्ट है, रिजल्ट यहाँ पर मेरा सक्सेस का शो कर रहा है और जो स्टेटस है कंफर्म है, जो कि मैंने इक्कीस तारीख को यहाँ पर मैंने इस वॉलेट में ट्रांसफ़र किया था टीटी कॉइन। और जैसा कि फ्रेंड्स आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पर अभी प्रेजेंट में मेरा जो अकाउंट है, अकाउंट में एसेट में हम चलते हैं, टीसी जो बैलेंस है ये पच्चीस हज़ार सात सौ शो कर रहा है। अब यहाँ पर आप ये सोच रहे होंगे कि इसकी वैल्यू शो नहीं कर रहा है, तो फ्रेंड्स अभी ये कल ही मेरा अपडेट हुआ है और आने वाले समय में जो है कि इसकी वैल्यू क्या होगी वो यहाँ पर बहुत जल्द हमें देखने को मिलेगा। तो ये जो tronlink प्रो एप्लीकेशन है ये बहुत ही ईजी है। अब यहाँ पर बात करते हैं कि किस प्रकार से हम यहाँ पर जो टीसी यानी कि टीटी बैलेंस है उसे हम किस प्रकार इस एप्लीकेशन में लेकर आएंगे। तो फ्रेंड्स मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, बहुत ही ईजी है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर जो वॉलेट का ऑप्शन है, वॉलेट वाले ऑप्शन पे हम आते हैं, जो tt coin network application है, वॉलेट वाले ऑप्शन पे आते हैं। तो यहाँ पर how to get payment का ऑप्शन है, लेकिन जैसे ही अगर आपका यहाँ पर जैसे कि मेरा वन थाउजेंड है, अगर आपका दस हज़ार हो जाता है तो इसी वाले ऑप्शन पे आपको एक वॉलेट नज़र आएगा, वॉलेट कोड होगा, उस वॉलेट कोड को आपको यहाँ से कॉपी कर लेना है, ठीक है। और कॉपी करने के बाद अब क्या काम करना है आपको, यहाँ पर जो tronlink प्रो है, tronlink प्रो में आपको आना है और यहाँ पर tronlink प्रो के ऑप्शन में ये जो ट्रोन है, ठीक, ट्रोन वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे तो रिसीव का ऑप्शन आएगा। रिसीव करेंगे ऐसे तो यहाँ पर कॉपी the collection address आएगा, कॉपी the collection address आएगा। ये जो है यहाँ आप पर आप कॉपी कर सकते हैं, अदरवाइज ये जो ऑप्शन है, जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पर जो रिसीव का ऑप्शन है, रिसीव वाले ऑप्शन पे अगर हम क्लिक करते हैं तो कॉपी the collection address का ऑप्शन आएगा। तो ये जो अपमा वन टू का ये जो आ, कुछ कोड दिया है ये कॉपी हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर हम इसको इस प्रकार से कॉपी कर लेंगे तो ये कॉपीड हो जाता है, यानी कि कॉपी हो गया है। और ये जो सेक्शन है आपका tt coin network का, यहाँ पर आना है और जो यहाँ पर वॉलेट का ऑप्शन है तो यहाँ पर आपको एक कोड तो दिखाई देगा लेकिन एक स्पेस भी रहेगा, आपको यहाँ पर आके पेस्ट कर देना है, ठीक है। आप जैसे ही पेस्ट करोगे तो यहाँ पर ये सक्सेसफुल का ऑप्शन आएगा और आपका जो भी टेन थाउजेंड से ऊपर रहेंगे कॉइन वो आपके जो tronlink प्रो एप्लीकेशन है उसमें आपका ट्रांसफ़र हो जाएगा और वो आपका काफ़ी अच्छे से यहाँ पर रिसीव होगा। रिसीव होने में आपको टाइम लगता है, ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पर कुछ टाइम लगता है। जैसे कि मैंने यहाँ पर करीब करीब एक हफ्ते लगे थे मुझे इस वॉलेट में ये जो शो कर रहा है अभी पच्चीस हज़ार सात सौ। अब इसकी जो वैल्यू है आने वाले समय में हमको बहुत जल्द देखने को मिलेगा। तो मकसद मेरा यही था फ्रेंड्स कि जो T T coin network application है उसमें जो हम कॉइन कलेक्ट कर रहे हैं उसे हम कौन से प्लेटफॉर्म पर लेकर हम ट्रोन में यहाँ पर ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो अभी तक का जो यहाँ पर अपडेट है, अपडेट में मैं अगर आप बात करूँ तो Tron link pro application better है। और फ्रेंड्स यहाँ पर जो T T coin network application में जितने भी आप यहाँ पर टीसी बैलेंस कलेक्ट किए रहेंगे वो जो जितना भी कलेक्शन होगा अभी क्या है कि टेन थाउजेंड पे आप ट्रांसफ़र कर पाएंगे। पहले तीस हज़ार लिमिट था, अब कम कर दिया है। और आने वाले समय में अभी जैसा कि दस हज़ार शो कर रहा है जो इसका नोटिफिकेशन है वहाँ पर, ये आने वाले समय में और भी कम होगा, यानी कि एक हज़ार या दो हज़ार भी अगर आपके पास रहेंगे तो उससे भी आप आने वाले समय में tronlink प्रो जैसे एप्लीकेशन में ट्रांसफ़र कर पाएंगे। अब यहाँ पे सवाल ये भी है फ्रेंड्स कि इतने सारे जो आपको प्लेटफॉर्म दिख रहे हैं तो इसमें आपको ज़्यादा कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। आप बस क्या करना है, आपको tronlink प्रो एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। हालांकि मैंने उसका लिंक जो है उस इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां पर वो जो एप्लीकेशन है उसमें को डाउनलोड करके आपको जो टीसी बैलेंस है वहां पर ट्रांसफ़र कर लेना है। बाकी जितने भी आपको अदर मार्केट्स में जैसे जस्ट स्वैप का है, Coin Bazar है, बाइलेक्सी है, प्रोबिट है, इसमें भी आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं। ये एक आपके लिए एक तरह से ऑप्शनल है, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर जो ये कंपनी है आपको ऑप्शनल में भी और भी एप्लीकेशन दे रही हैं वहाँ पर ट्रांसफ़र करने के लिए, लेकिन यहाँ पर जो tronlink प्रो है ये कुछ बेटर काम कर रही है, ठीक है फ्रेंड्स। उसमें जो है कि जो उसके सर्विस है वो सर्विस एक तरह से कह सकते हैं कि काफ़ी फास्ट है। इनमें जो अब जस्ट स्वैप हुआ या Coin Bazar हुआ, इनमें थोड़ा और भी टाइम लग सकता है आपके जो बैलेंस है वो वहाँ पर शो करने में, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये जो टीटी कॉइन का नेटवर्क का जो एप्लीकेशन था इसके बारे में मैंने आज इस वीडियो में कंप्लीट बताने की कोशिश किया है फ्रेंड्स। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और साथ में अपने फ्रेंड फैमिली मेम्बर को भी इस जो वीडियो है इसे आप शेयर करें ताकि उन्हें भी ये इसका बेनिफिट मिल सके, ठीक है फ्रेंड्स। और साथ में अगर वीडियो अच्छा लगे फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कीजिएगा। अब मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।